यहाँ जो हो रहा है वो कई शहरों में होता है। वो माफिया एक कैंसर की तरह है जिसका इलाज नहीं।
15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र नारायण महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जी वी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफ़ी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फ़िल्म की तरह दिखता है और फ़िल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज़ करने की घोषणा की गई है और फ़िल्म को एक मज़बूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फ़िल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फ़िल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फ़िल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फ़िल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकम्बरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है।
एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकम वरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है। 15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र अरण्य महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जीवी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है।
इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकमबरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है। एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकमवरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है। 15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र नारायण महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जीवी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकमवरम नाम का एक आम दुश्मन है, जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है। एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकमवरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है।
15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र नारायण महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जी वी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकम्बरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है। एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकमवरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है। 15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील, सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्रन और अन्य महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जीवी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है, क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकम्बरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है।
एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकम वरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है। 15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र अरण्य महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जीवी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है।
इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकमबरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है। एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकमवरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है। 15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र अरण्य महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जीवी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकमवरम नाम का एक आम दुश्मन है, जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है। एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकमवरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है।
15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र नारायण महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जी वी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकम्बरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है। एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकमवरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है। 15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील, सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र अरण्य महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था।
ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जीवी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है, क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकम्बरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है। एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है। 15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्रन और अन्य महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जीवी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफ़ी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फ़िल्म की तरह दिखता है और फ़िल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज़ करने की घोषणा की गई है और फ़िल्म को एक मज़बूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फ़िल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फ़िल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फ़िल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फ़िल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकम्बरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है।
एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकम वरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है। 15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्रन और अन्य महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जीवी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है।
इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकमबरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है। एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकमवरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है। 15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र नारायण महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जीवी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकमवरम नाम का एक आम दुश्मन है, जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है। एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकमवरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है।
15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र नारायण महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जी वी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकम्बरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है। एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकमवरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है। 15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील, सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र अरण्य महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था।
ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जीवी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है, क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकम्बरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है। एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकम वरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है। 15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र नारायण महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जीवी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफ़ी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फ़िल्म की तरह दिखता है और फ़िल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज़ करने की घोषणा की गई है और फ़िल्म को एक मज़बूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फ़िल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फ़िल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फ़िल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फ़िल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकम्बरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है।
एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकम वरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है। 15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र अरण्य महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जीवी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फ़िल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फ़िल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकम्बरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है। एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकम्बरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है। 15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र नारायण महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जीवी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकमवरम नाम का एक आम दुश्मन है, जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है। एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकमवरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है।
15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र नारायण महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जी वी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकम्बरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है। एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकमवरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है। 15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील, सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्रन और अन्य महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जीवी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है, क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकम्बरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है।
एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकम वरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है। 15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र अरण्य महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जीवी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फ़िल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फ़िल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकम्बरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है। एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकम्बरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है। 15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र नारायण महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जीवी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकमवरम नाम का एक आम दुश्मन है, जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है। एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकमवरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है।
15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र नारायण महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जी वी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकम्बरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है। एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकमवरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है। 15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील, सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र अरण्य महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जीवी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है, क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकम्बरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है।
एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकम वरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है। 15 सितंबर को रिलीज होने जा रही विशाल की फिल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फिल्म का रिव्यू, वो भी हिंदी में। मार्क एंटनी में विशाल और एस जे सूर्या मुख्य भूमिकाओं में है और फिल्म का ट्रेलर निर्माताओं द्वारा जारी किया गया है। अधिक रविचंद्रन द्वारा निर्देशित इस फिल्म में सुनील सेल्वा राघवन, रितु वर्मा, अभिनय किंग्सले वाई जी वी है। महेंद्र अरण्य महत्वपूर्ण भूमिकाओं में है। ट्रेलर को तमिल और तेलुगु भाषाओं में रिलीज किया गया क्योंकि फिल्म को दोनों भाषाओं में एक साथ रिलीज करने की योजना है। तमिल ट्रेलर को कार्थी और आर्य ने लॉन्च किया था, जबकि तेलुगु ट्रेलर को राणा डग्गुबती ने अपने संबंधित सोशल मीडिया हैंडल पर लॉन्च किया था। ट्रेलर से ऐसा लग रहा है कि ये period film time travel action gangster drama का मिश्रण है। विशाल और एस जे सूर्या कई लुक में दिखाई देते हैं, जबकि विशाल और घनी दाढ़ी के साथ गंजे सिलवाले लुक में प्रशंसकों को आश्चर्यचकित कर दिया। ट्रेलर में एक सीक्वेंस में दिवंगत अभिनेत्री सिल्क स्मिता को दिखाया गया है और इसने प्रशंसकों को दिवंगत अभिनेत्री की याद दिला दी। ट्रेलर में रितु वर्मा, सुनील सेल्वराघवन ने भी छोटी भूमिकाएं निभाई है। जीवी प्रकाश कुमार ने अपने संगीत से ट्रेलर में चार चांद लगा दिए, खासकर पुराने गाने पिंचो मित्तई सल्लई कट्टी के रिक्रिएशन ने प्रशंसकों को काफी प्रभावित किया है। मार्क एंटनी का ट्रेलर कुल मिलाकर सिनेमाघरों में आनंद लेने लायक एक मनोरंजक फिल्म की तरह दिखता है और फिल्म निश्चित रूप से युवा पीढ़ी को संतुष्ट करेगी। मार्क एंटनी की विनायगर चतुर्थी सप्ताहांत के लिए 15 सितंबर को रिलीज करने की घोषणा की गई है और फिल्म को एक मजबूत शुरुआत मिलने की उम्मीद है क्योंकि ट्रेलर ने फिल्म के लिए उम्मीद बढ़ा दी है। इस बीच मार्क एंटनी टीम ने कल शाम चेन्नई में एक भव्य कार्यक्रम भी आयोजित किया, जबकि मुख्य कलाकार और चालक दल ने फिल्म के लिए काम करने के अपने अनुभव को साझा करने के लिए कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। विशाल की फ़िल्म मार्क एंटनी देखने से पहले यह जाने फ़िल्म की पूरी कहानी, वो भी हिंदी में। 1975 में चिरंजीवी नामक एक वैज्ञानिक ने एक टेलीफोन का आविष्कार किया जो अपने उपयोगकर्ताओं को दिन में एक बार पिछली टाइमलाइन पर कल करने और इतिहास बदलने में सक्षम बनाता है। इस बीच एंटनी और जैकी पंडियन चेन्नई में सबसे अच्छे दोस्त और गैंगस्टर है, जिनका एकम्बरम नाम का एक आम दुश्मन है जो एक गैंगस्टर भी है। एकम्बरम अपने भाई की हत्या के लिए एंटनी से बदला लेने का फैसला करता है, जहां वो एक क्लब में एंटनी को मारने की साजिश रचता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिरंजीवी भी मारा जाता है। जैकी जल्दी एकल सरगाना बन जाता है और एंटनी के बेटे मार्क को अपने बेटे के रूप में गोद लेता है। उन्नीस सौ पचानवे में मार्क रोआपुरम में एक कुशल मैकेनिक है जो एंटनी को उसकी मां वेदवल्ली की मौत के लिए जिम्मेदार होने के लिए डांटता है। एक दिन मार्क को चिरंजीवी का टेलीफोन मिलता है और उसे एहसास होता है कि वो अतीत में कॉल कर सकता है और इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को बदल सकता है। मार्क को जल्दी पता चला कि एंटनी एक बुरा व्यक्ति नहीं था और जैकी ने उसे ये विश्वास दिलाया था जो वास्तव में एंटनी और वेदवल्ली की मौत का मुख्य मास्टरमाइंड है, क्योंकि एंटनी ने नशीली दवाओं की तस्करी, हथियारों की तस्करी और वेश्यावृत्ति जैसी अवैध गतिविधियों में जैकी की भागीदारी से इनकार कर दिया था। मार्क अतीत में कॉल करके इतिहास को बदलने का प्रबंध करता है, जहां जैकी की हत्या हो जाती है। मार्क जल्दी वर्तमान में जाग जाता है और पता है कि वो एक गैंगस्टर के रूप में जैकी की जगह पर है, जबकि जैकी का बेटा मदन एक मैकेनिक के रूप में मार्क की जगह पर है। मदन को जल्दी टेलीफोन और इतिहास को बदलने में मार्क की भागीदारी के बारे में पता चलता है, जिसकी जानकारी वो जैकी को देता है। एक बिल्ली और चूहे का खेल शुरू होता है, जहां जैकी एंटनी को मारने के लिए कई प्रयास करता है, लेकिन एंटनी सभी प्रयासों से बच जाता है और जैकी असली इरादे के बारे में जान जाता है। जैकी और उसके लोगों ने क्लब में एंटनी को घेर लिया और ऐसा प्रतीत होता है कि वो मारा गया। मार्क फिर से वर्तमान में जागता है और खुद को एक मैकेनिक के रूप में वापस पाता है, जबकि जैकी अभी भी जीवित है। मदन मार्क की प्रेमिका राम्या का अपहरण कर लेता है और उसे क्लब गोदाम में आने के लिए कहता है। मार्क आता है और मदन और जैकी के लोगों द्वारा उसकी पिटाई की जाती है। हालांकि एंटनी गोदाम में पहुंचता है, जहां ये पता चलता है कि एकम्बरम ने क्लब शूटआउट में एंटनी को बचाया था और पुलिस द्वारा कई मुठभेड़ों में गैंगस्टरों की हत्या के कारण उसे कोलंबिया भेज दिया था। एंटनी को कोलंबियाई अंडरवर्ल्ड की साझेदारी हासिल हुई क्योंकि जैकी आमतौर पर गैंगस्टरों को कमीशन भेजता था। एंटनी ने गोदाम में जैकी के सभी गुर्गों को मार डाला और अंत में जैकी और मदन को मार डाला। एंटनी मार्क के साथ फिर से जुड़ता है और अतीत में वेदवल्ली को बुलाता है, जिसे चिरंजीवी और जैकी ने बंदूक की नोक पर पकड़ लिया है।